जय हिंद साथियों, नमस्कार। मैं नीतीश चंद्रा आप सभी के समक्ष उपस्थित हो चुका हूं एक बार फिर से RRB technician, JE, CMA, paramedical standby candidates के लिए कुछ बातें लेकर के। काफ़ी सारे लोग मुझे कमेंट करके लगातार बोल रहे थे कि क्या अपडेट है, क्या अपडेट है, क्या अपडेट है। तो मैं आप सभी लोगों को ये बता देना चाहता हूँ कि अपडेट कहीं से कोई कुछ खास अपडेट नहीं है। एक लाइन में अगर बोलें तो कहीं से कोई कुछ खास अपडेट नहीं है, लेकिन बस उम्मीद की किरणें हैं कुछ, जिसके बदौलत हम लोग अपनी लड़ाई को, अपने संघर्ष को जारी रख सकते हैं। तो आप सभी को मैं बता दूं कि दिल्ली में जो हमारी टीम है वो लगातार स्टैंडिंग कमेटी के मेंबर्स से मिल रहे हैं, जिनसे भी मौका मिल रहा है उनको लगातार वो मिल रहे हैं। अभी हाल ही में उनकी मुलाकात अर्जुन आपके कोई मेघवाल साहब हैं, तो मेघवाल साहब से उनकी मुलाकात हुई है और मेघवाल साहब से हुई मुलाकात में यही बातें निकल करके सामने आई कि उन्होंने किसी अधिकारी को फ़ोन किया और फ़ोन करके कोई बातें कही। तो 200-250 लड़के चूँकि वहाँ एक साथ पहुँचे हुए थे, तो आ, फ़ोन करना उनकी एक व्यवस्था भी थी और फ़ोन करके लड़कों को आश्वासन दिलाना उनकी एक व्यवस्था रही हो, चाहे जो कुछ भी हो। हालांकि ये फ़ोन करना एक सकारात्मक पहल ज़रूर है और हमने पहले भी कहा है कि सबका होगा, इसमें कहीं से कोई कन्फ्यूजन वाली बात नहीं है। लेकिन हाँ, इस बात को मान करके आप अगर सो जाएंगे तो निश्चित तौर पर सभी का नहीं हो पाएगा। तो सभी का हो, इसके लिए क्या करना चाहिए, तो आप सभी को प्रेशर ग्रुप हमेशा एक्टिव रखना होगा, प्रेशर हमेशा बनाए रखना होगा। और प्रेशर कैसे बनेगा, तो जब भी स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग हो उससे पहले सभी माननीय सदस्यों से आपको मिलना होगा, उनसे अनुरोध करना होगा, उनकी उनको अपनी व्यवस्था बतानी होगी और आ, लगातार जहां से भी हो, जैसे भी हो, मेल हो, ट्विटर हो, आपको हर प्रकार से प्रेशर बनाए रखने का प्रयास करना होगा, क्योंकि काफ़ी सारे जोन हैं, काफ़ी सारे बोर्ड हैं जहां से काफ़ी कम डिमांड है और वहां ढेर सारे लड़के वेटिंग में अब भी बचे हुए रह जाएंगे। तो हालांकि बहुत सारे लड़के आ, आपको पीयूज जो है यानी कि प्रोडक्शन यूनिट्स जो हैं उसमें भी शिफ्ट करेंगे, तो आने वाले दिनों में ही आंकड़ा स्पष्ट हो पाएगा कि कितने लड़के बच रहे हैं और कितने लड़कों को नौकरी मिल पाई है। तो संभवतः आप मान करके चलें कि फरवरी के लास्ट तक आपको पैनल आना शुरू हो जाएगा और जब पैनल आना शुरू हो जाएगा तो एक बार सभी का पैनल आ जाए उसके बाद फिर पता चल पाएगा कि किस बोर्ड में कितने लड़के वेटिंग अब भी बच रहे हैं और बचने के बाद फिर उनका क्या होगा, कैसे होगा, इस पर आगे की रणनीति बना करके उस पर काम किया जाएगा। और अभी भी काम चल ही रहा है और जिनका जिनके बोर्ड में जोन में अच्छा खासा डिमांड है उनका हो जाएगा, फिर भी वो लोग लगे हुए हैं इसलिए कि सभी का हंड्रेड परसेंट हो, क्योंकि सभी लोगों ने इतने दिनों से लगातार जो मेहनत किया है उनका मेहनत विफल नहीं हो। तो बस यही है कि होप है, उम्मीद है, उम्मीद की किरणें काफ़ी सारी दिख रही है, तो उन्हीं उम्मीद की किरणों के सहारे आपको भी चलना होगा और आपको भी उन्हीं उम्मीद की किरणों से फ़िलहाल काम चलाना होगा। कहीं से कोई खास कुछ अपडेट नहीं है, महीने दो महीने बाद ही आपको संभवतः या बीच में कुछ अनाउंस हो तो अलग बात है, फ़िलहाल कोई अपडेट नहीं है। कोई अपडेट होगा, चूँकि आप लोग परेशान हो रहे थे इसलिए मुझे ये वीडियो बनाना पड़ा। मिलते हैं अगर कोई फिर नेक्स्ट अपडेट होगा तो, तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद, धन्यवाद।